Good morning student, welcome to Navankur Digi Lessons class. मैं हूं Seema Sadh और आज आपको मैं हल करवाने वाली हूं क्लास एट्थ के सोशल साइंस के अध्याय चार, जिसका नाम है राष्ट्रीयकरण की क्वेश्चन आंसर। तो हम शुरुआत कर रहे हैं सही विकल्प से। सही विकल्प का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वह है कि राष्ट्रीयकरण में नागरिकों के मन में कौन सी भावना व्याप्त रहती है। इसके ऑप्शंस हैं का राष्ट्रीय राष्ट्रीयता की भावना, खा धार्मिक भावना, गा जातीयता की भावना और घा है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है राष्ट्रीयता की भावना, यानी राष्ट्रीयकरण में नागरिकों के मन में राष्ट्रीयता की भावना रहती है। सही विकल्प का सेकंड क्वेश्चन है, संविधान में कितनी भारतीय भाषाओं को अधिसूचित किया गया है। यानी इस विकल्प में आपको यह बताना है कि संविधान में कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई है। तो हमारा जो पहला ऑप्शन है इसका का चौदह, खा अठारह, गा बाईस, घा दो सौ इकसठ। इसका सही आंसर है गा बाईस। संविधान में बाईस भारतीय भाषाओं को मान्यता या अधिसूचित किया गया है। अब हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह खाली स्थान का है। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए या खाली स्थान भरिए। पहला खाली स्थान है भारतीय संविधान में खाली स्थान मौलिक अधिकार का प्रावधान है। इसमें आएंगे छः, यानी भारतीय संविधान में छः मौलिक अधिकारों का प्रावधान है। सेकंड है अशोक चिन्ह हमारा खालिस्तान प्रतीक चिन्ह है, यानी कि अशोक चिन्ह हमारा राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह है। तो इसका सही उत्तर है राष्ट्रीय। तीसरा है प्राचीन काल में वर्ण व्यवस्था खालिस्तान पर आधारित थी। तो इसका जो आंसर है वह है कर्म। प्राचीन काल में वर्ण व्यवस्था कर्म पर आधारित थी। अब चौथा और आखिरी खाली स्थान है कि भारत का विभाजन खालिस्तान सन में हुआ था। मीन्स हमें यह बताना है कि भारत का विभाजन मीन्स बंटवारा किस सन में हुआ था। तो इसका सही आंसर है जो खालिस्तान में आएगा वह है उन्नीस सौ सैंतालीस। भारत का विभाजन उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ था। अब हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे अति लघुत्तरीय प्रश्न। तो अति लघुत्तरीय प्रश्न का जो पहला प्रश्न है वह है कि राष्ट्रीय एकीकरण का क्या अर्थ है, यानी राष्ट्रीय एकीकरण किसे कहा जाता है। तो इसका जो आंसर है वह इस प्रकार है कि राष्ट्रीय एकीकरण का अर्थ राष्ट्र में रहने वाले निवासियों के बीच जाति, पंथ, क्षेत्र और भाषा का भेदभाव किए बिना सुख दुख की एकता की भावना का होना। मीन्स देश में रहने वाले लोगों के बीच आपस में जाति, धर्म और भाषा का भेदभाव किए बिना साथ मिलजुल कर रहना, सुख दुख की भावना में एक साथ रहना, ये इसका आंसर है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंथ निरपेक्षता से क्या आशय है। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में भी बताया, पंथ मीन्स होता है धर्म, यानी पंथ निरपेक्षता मीन्स धर्म निरपेक्षता। तो पंथ निरपेक्षता से क्या आशय है? इसका आंसर है पंथ निरपेक्षता का आशय प्रत्येक धर्म के अनुयायी को धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार देने व किसी धर्म के प्रति भेदभाव ना करने से है। मीन्स पंथ निरपेक्षता से जो आशय है या उसका जो अर्थ है वह है कि धर्म के आधार पर किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विविधता में एकता का क्या अभिप्राय है? विविधता मीन्स भिन्नता। तो इसका जो आंसर है वह है कि विविधता में एकता से अभिप्राय लोगों में वेशभूषा, खाना पीना, रहने के तौर तरीके और उपासना पद्धतियों में अंतर होने के बावजूद सभी में राष्ट्रीय हितों को लेकर एकता का होना। यानी कहने का अर्थ यह है या तात्पर्य यह है कि भले ही हमारे देश में कितनी भी भिन्नताएँ हैं, लेकिन फिर भी सभी लोग जब राष्ट्र की बात आती है तो एक साथ मिलजुल कर रहते हैं, यही विविधता में एकता है। अब हमारा जो अगला क्वेश्चन है वह है लघुत्तरीय क्वेश्चन का। तो लघुत्तरीय क्वेश्चन का जो पहला क्वेश्चन है वह इस प्रकार है कि जाति प्रथा के प्रमुख दोषों का वर्णन कीजिए। मीन्स हमें जाति प्रथा के दोषों को बताना है, यानी जाति प्रथा से कौन-कौन सी कमियां होती हैं, जाति प्रथा से, जाति प्रथा में बुराइयां कौन-कौन सी हैं। जाति प्रथा के प्रमुख दोष या बुराई इस प्रकार है। पहला, जाति व्यवस्था समाज को उच्च व निम्न वर्ग में बांटती है। दूसरा, उच्च जातियां छोटी जातियों का शोषण करती हैं। तीसरा, जातिगत भेदभाव कठोर हो जाते हैं। चौथा, जातियों का दबाव राजनीति को प्रभावित करता है। पांचवा और आखिरी है कि जाति प्रथा से देश की एकता और आर्थिक प्रगति में बाधा आती है।
अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह कौन कौन से हैं? तो इसका आंसर है कि राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा, राष्ट्रगान जनगण मन, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम, राष्ट्रीय चिन्ह अशोक चिन्ह आदि हमारे राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे और जानेंगे दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन आंसर। तो दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन आंसर का जो पहला क्वेश्चन है वो इस प्रकार है, मौलिक अधिकारों एवं कर्तव्यों पर टिप्पणी लिखिए। यानी मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्यों को बताना है या उनके बारे में संक्षेप में टिप्पणी देना है। मौलिक अधिकार, भारतीय संविधान में छह मौलिक अधिकारों का प्रावधान है। ये मूल अधिकार भारतीय नागरिकों को बिना किसी भेदभाव के समान रूप से प्राप्त हैं। नागरिकों को विकास के अवसर प्रदान करने के लिए मौलिक अधिकारों और समानता, स्वतंत्रता और सामाजिक न्याय आदि का प्रावधान है। इन संवैधानिक प्रावधानों के अंतर्गत समाज के कमजोर वर्गों, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़े वर्गों को संरक्षण प्राप्त है। प्रत्येक समुदाय को अपने धर्म एवं भाषा आदि की स्वतंत्रता प्राप्त है। अब मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्यों का भी उल्लेख भारतीय संविधान में किया गया है या है। भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है कि वह संविधान और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करे। सभी नागरिक को भारत की एकता और अखंडता हेतु राष्ट्र की सेवा को सदैव तैयार रहना चाहिए तथा बंधुत्व की भावना का निर्माण सार्वजनिक सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथकतावाद का विस्तार से वर्णन कीजिए। इसका आंसर है, देश से अलग होकर अपना स्वतंत्र राज्य बनाने की मांग करना पृथकतावाद है। क्षेत्रवाद की अति आक्रामक अवस्था पृथकतावाद को जन्म देती है। कई जाति और भाषा के लोग यहाँ रहते हैं। कभी-कभी अपनी उपेक्षा महसूस करने पर ये पृथक राज्य बनाने की मांग करने लगते हैं। प्रायः सीमावर्ती राज्यों में इस प्रकार की प्रवृत्ति पाई जाती है, जिसके दुष्परिणाम से पृथकतावाद की भावना प्रबल होने लगती है। राष्ट्रीयकरण में सहायक तत्वों का वर्णन कीजिए। मीन्स राष्ट्रीयकरण में कौन-कौन से तत्व सहायक होते हैं? इसका जो आंसर है वो इस प्रकार है। राष्ट्रीयकरण में सहायक तत्व, पहला समान मौलिक अधिकार।
सम, भारतीय संविधान में छह मौलिक अधिकारों का प्रावधान है, मीन्स छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं भारत के प्रत्येक नागरिक को। ये मूल अधिकार भारतीय नागरिकों को बिना किसी भेदभाव के समान रूप से प्राप्त हैं। इनमें समानता, स्वतंत्रता और सामाजिक न्याय का प्रावधान है। समान मौलिक कर्तव्य। भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य है कि वह संविधान और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करे। सभी नागरिकों को भारत की एकता और अखंडता हेतु राष्ट्र की सेवा को सदैव तैयार रहना चाहिए और सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करनी चाहिए। इसका नेक्स्ट पॉइंट है पंथ निरपेक्ष। हमारे संविधान में हमारे संविधान ने भारत को एक पंथ निरपेक्ष राष्ट्र घोषित किया है। किया है। प्रत्येक धर्म के अनुयायियों को धर्म स्वतंत्रता का अधिकार है। सरकार किसी धर्म के प्रति भेदभाव नहीं करेगी। और अगला है पंथ निरपेक्ष पंथ निरपेक्ष हमारे संविधान में भारत को एक पंथ निरपेक्ष राष्ट्र घोषित किया गया है। प्रत्येक धर्म के अनुयायियों को धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है। सरकार किसी के साथ भेदभाव नहीं करती है। और उसके बाद है समान प्रतीक चिन्ह। हमारे राष्ट्रीय चिन्ह, राष्ट्रीय ध्वज, तिरंगा, राष्ट्रगान, जनगण मन, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम, राष्ट्रीय चिन्ह अशोक चिन्ह आदि हैं। ये राष्ट्रीय भावना व राष्ट्रीयकरण को बल प्रदान करते हैं। हमारा आखिरी और पांचवा राष्ट्रीयकरण में सहायक तत्व है पर्यटन। पर्यटन से हम एक दूसरे के निकट आते हैं, एक दूसरे की विशेषताओं और समस्याओं को समझते हैं, जिसके कारण समान भाव, विचार और दृष्टिकोण विकसित होता है। अब है राष्ट्रीय एकता में बाधक तत्वों का उल्लेख। मीन्स राष्ट्रीय एकीकरण, अभी हमने समझा कि राष्ट्रीय एकीकरण में सहायक तत्व। अब हमें बताना है कि राष्ट्रीय एकीकरण में बाधक तत्व मीन्स राष्ट्रीय एकीकरण में कौन कौन से तत्व रुकावट पैदा करते हैं या उसको उनकी वजह से समस्या आती है। तो पहला है सांप्रदायिकता। सांप्रदायिकता का अर्थ होता है ऐसी भावनाएँ व क्रियाकलाप जो अपने संप्रदाय और उसकी विशेषताओं को तो श्रेष्ठ समझे तथा दूसरों के संप्रदाय और विश्वासों को हीन समझे। सांप्रदायिकता हमारे देश की एकता के लिए मुख्य खतरा है। नेक्स्ट है भाषावाद। असुरक्षा की भावना से ग्रस्त होकर भिन्न भाषाई समूह अपने भाषाई हितों को राष्ट्रहित से अधिक प्राथमिकता देते हैं।
वे अपनी मातृभाषा से प्रेम और दूसरों की भाषाओं के प्रति संकीर्णता और घृणा की भावना रखते हैं, रखने लगते हैं या रखते हैं। इस प्रकार की प्रवृत्ति राष्ट्रीयता को कमज़ोर करती है। मीन्स भाषा के आधार पर जो भेदभाव होता है या लोग करते हैं एक दूसरे के साथ, वह भाषावाद है। और सांप्रदायिकता मीन्स धर्म के आधार पर लोगों का एक दूसरे के साथ लड़ाई झगड़े करना या भेदभाव करना सांप्रदायिकता है। इसका जो नेक्स्ट पॉइंट है वह है जातिवाद। जातिवाद भी राष्ट्रीयकरण की एक बहुत बड़ी समस्या है या बहुत बड़ी रुकावट है। जातिवाद एक ऐसी इकाई है या बुराई है जिसके सदस्य आपस में ही शादी विवाह और खान पान के नियमों में बंधे रहते हैं। वर्तमान में शिक्षा के प्रसार, विज्ञान और औद्योगिक विकास तथा शहरीकरण से जाति व्यवस्था के बंधन शिथिल हुए हैं। भारत के संविधान में छुआछूत एवं जातिगत भेदभाव को गैर कानूनी घोषित किया गया है। मीन्स जाति के आधार पर लोगों के साथ भेदभाव करना, यानी एक संकुचित सोच के साथ लोग जीवन जीते हैं जाति के आधार पर। नेक्स्ट है आतंकवाद, मीन्स टेररिज्म, मीन्स आतंकवाद। वांछित उद्देश्यों की पूर्ति के लिए हिंसा का सुनियोजित प्रयोग आतंकवाद है। मीन्स अपने वांछित उद्देश्यों को पूरा करने के लिए हिंसा का जो रास्ता चुनते हैं लोग, वह आतंकवाद है। आतंकवादी विचारधारा के लोग भय व आतंक के द्वारा अपने विचार मनमाना चाहते हैं। धार्मिक कट्टरता से प्रेरित लोग निर्दोष व्यक्तियों की जान लेने के लिए मरने मारने की घटनाओं में भाग लेते हैं। मीन्स अपने उद्देश्यों को पूरा करने के लिए व्यक्ति हिंसा का मार्ग चुनते हैं और किसी भी हद तक जाते हैं। इसका आखिरी जो पॉइंट है वह है पृथकतावाद। पृथकतावाद मीन्स अलग, पृथक मीन्स होता है अलग। तो पृथकतावाद से देश से अलग होकर अपनी स्वतंत्र राज्य बनाने की मांग करना पृथकतावाद है। कभी-कभी अपनी उपेक्षा महसूस करने पर राज्य या धर्म विशेष के लोग अपना पृथक राज्य बनाने की मांग करने लगते हैं, जिसके दुष्परिणाम से पृथकवाद की भावना प्रबल होने लगती है। मीन्स पृथकतावाद यानी कभी-कभी अपने वांछित उद्देश्यों को पूरा करने के लिए लोग अलग राज्य बनाने की जो मांग करने लगते हैं वह पृथकतावाद होता है। और यह राष्ट्रीयकरण में एक बहुत बड़ी चुनौती है, समस्या है पृथकतावाद। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने राष्ट्रीयकरण क्या है, राष्ट्रीयकरण में सहायक तत्व, खालिस्तान विकल्प, राष्ट्रीय एकीकरण में बाधक तत्व, यह सब हल किए हैं क्वेश्चन। Thanks for watching.